नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिर परिचे दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहदी महतोपून जानकारी को ले करके जिहां आईए आज हम सभी जानते हैं एक बेहदी महतोपून टॉपिक के बारे में जो की है पान के पत्ते का ऐसे अगर आपने उप तक शीरा कहते हैं दक्षिन पूर्वी एशिया में पाया जाने वाला एक लता होता है ये दिल के आकार वाले पान के पत्ते और शध्य गुनों से भरपूर होते हैं भारते उप महादुइप में भोजन के उपरांत पान का सेवन बहुत ही प्रचलित है भारत में हर गली नुक पर पान के दुकान की मौजूदगी इस बात का सबूत है कि यहां पान कितना पसंद किया जाता है पूजा पार से लेकर के पान का इस्तेमाल मिठाई बनाने तक के लिए किया जाता है हम यह बात मान सकते हैं कि पान के पत्तों में सुपारी तंबाकू चूना इत्यादी गंबेर बीमारियों जैसे कैंसर दूर करने से लेकर सरदर्ध कब्ज दर्द दूर करने के गुण होते हैं इसमें आज हम आपको अपने इस वाई सुवर में पान के इन ही आउश्यध्य गुणों के बारे में बताएंगे आई जानते हैं पान के पत्ते के फायदों के बारे में भारत में पान के वल खाने के लिए ही नहीं बलकि पूजा, यग्य, हवन, सांस्कृतिक कारियों मेहमानों का स्वागत इत्यादी कारियों में इस्तेमाल किया जाता है पान बिहार, पश्चिम बंगाल, बनारस, सांची इत्यादी जगों में पैदा की जाती है विभिन अस्थानों में पैदा होने के कारण पान मदरासी, बंगला, कपूरी, महोबा, बनारसी, मालवी, वियोला, महाराजपूर, देशी इत्यादी नामों से जाने जाते हैं इन श्वास्रोग एक एलर्जिक तथा जटिल विमारी है, जो ज्यादातर श्वासनली का में धूल के कन जमा हो जाने के कारण या श्वासनली में ठंध लग जाने के कारण होती है दमारोग जलन पैदा करने वाले पदार्थों का सेवन करने देर से हजम होने वाले खादे पदार्थों का सेवन करने रस वाहिनी शिराओं को रोकने वाले तथा दस्त रोकने वाले पदार्थों के सेवन करने के कारण होता है यह रोग ठंडे पदार्थों अथवा ठंडा पानी अधिक सेवन करने, अधिक हवा लगने, अधिक परिश्रम करने, भारी बोज उठाने, मुत्र का वेग रोगने, अधिक उपवास तथा धूल, धूआ इत्यादी के मुह में जाने के कारणों से स्वास रोग उत्पन्न होत कुछ बच्चों में दमा रोग वन्शानुगत भी होता है, माता पिता में किसी एक को दमा होने पर उनकी संतान को भी अस्थमा रोग हो सकता है, वर्शारीतु में दमा रोग अधिक होता है, क्योंकि इस मौसम में भातावरन में अधिक नमी होती है, ऐसे भातावरन में दम दमा के दोरे पढ़ने की संभावना भी रहती है दमा के दोरे पढ़ने पर रोगी को घुटन होने लगती है और कभी-कभी दोरे के कारण बेहोश भी होकर गिर पढ़ते हैं वे दमा का अध्भूत उपाय अब जान लीजे लगभग 5-10 मिली लीटर पान के रस को शहद के करने से दमा या श्वास का रोग ठीक हो जाता है गज पीपली का चून पान में रखकर सेवन करने से श्वास रोग मिट जाता है बंगाली पान को कुट पीश कर कपड़े में निचोड़कर 500 मिली लीटर की मातरा में रस निकालने इसी तरह अध्रक और अनार का रस 500 मिली ल इसके साथ ही काली मिर्च 60 ग्राम और चोटी पीपल 80 ग्राम लेकर सभी को एक साथ कूट पीश कर 1 किलो मिश्री मिला करके धीमी आज पर रखकर चासनी बना लें प्रती दिन इस चासनी को 10-10 ग्राम की मातरा में सेवन करने से खासी श्वास और बुखार इत्यादी रोग दूर हो जाते हैं तथा भूख बढ़ने लगती है जावित्री को पान में रखकर खाने से दमा के रोग में लाव होता है पान में चूना और कथा बराबर मातरा में लगा कर एक इलाची और दो काली मिर्च को डाल कर धीरे धीरे चबा कर चूसते रहने से दमा के रोग में आराब मिलता है दमा या अस्थमा में साव धानी क्या हुनी चाहिए ये जान लिजे दमा से पिडित रोग्यों को तरबूज का रस नहीं पीना चाहिए दमा के रोग्यों को केला कम खाना चाहिए दमे में केले से इलरजी हो सकती है दमा से बचने के लिए पेट को साफ रखना चाहिए, कबज नहीं होने देना चाहिए, ठंड से बचे रहें, देर से पचने वाली गरिष्ट चीजों का सेवन न करें, शाम का भोजन सुर्यास्त से पहले कर लें, शिग्र पचने वाला तथा कम मातरा में भोजन लेना चाहिए गर्म पानी पीएं, शुद्ध हवा में घुमने जाईए, धुम्र पान नहीं कीजिए, क्योंकि इसके धुएं से दोरा पड़ सकता है, प्रदूशन से दूर रहें, खास तोर से और द्योगिक धुएं से, धु, धुएं की एलर्जी, सर्दी एम वाइरस से बचें, मनुविक से योग अभ्यास एवं कसरत करते रहना चाहिए, बिश्तर पर पून आराम एवं मुझ के द्वारा धीरे-धीरे सांस लेना चाहिए, नियम पुर्वक कुछ महिनों तक लगातार भोजन करने से दमा नश्ट हो जाता है, दमा या अस्थमा में भोजन तथा परहे जान का दूद पीना चाहिए, रोगी को खुली धूप में कभी नहीं बैठना चाहिए, रोगी के लिए धूप के पास वाले चायादार स्थान में बैठना लाफकारी होता है, रोगी को मन शान्त रखना चाहिए और किसी भी प्रकार की चिंता, तनाव, क्रोध और उत्तेजना स बचना चाहिए, रोगी की छाती पर प्रती दिन सुबह सुर्य की किरन ढालनी चाहिए, रोगी को ठंधी या गर्म चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए, रोगी को हलका तथा पाचक भोजन लेना चाहिए, गले तथा छाती को ठंध से बचाना चाहिए, पेट में कभज हो जाए तो उसे दूर करने के लिए फलों का रस गर्म करके सेवन करना चाहिए दस्त लाने वाले चून का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि दमा के रोगी की सहन शक्ती बहुत कम होती है भोजन में गेहूं की रोटी तुरई करेला परवल मिथी बत्वा इत्यादी चीजे मूंग एवं मसूर के दाल निम्बू करेला बकरी के दूध अनार आवला तथा मिश्री इत्यादी का सेवन करना दमा में लाफकारी होता है इस रोग में ठंडी चीजें दूध दही केला संतरा सेव नाश पाती खटी चीजें इत्यादी नहीं खानी चाहिए शराब तथा बिड़ी सिग्रेट पीना हानिका रख होता है नहीं पीना चाहिए दमा के रोगी को रूखा भारी तथा शीतल पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए सरसूं भेर का घी दही खटाई रात को जगना लाल मेर्च अधिक परिश्रम शोक क्रोध गरिष्ट भोजन और दही इसके साथ साथ किसी भी मानशाहार का सेवन नहीं करना चाहिए पान के पत्ते के बिस अन्य अद्भूत लावों को भी जान लीजिए कबज पान के पत्ते चबाना कबज के लिए भी एक कारगरी लाज है कबज के स्थिती में पान के पत्ते पर अरंडी का तेल लगा करके च इससरा भाग न बच जाए इसे दिन में तीन बार आपको पीना है पाचन तंत्र पान के पत्ता का वैसे माउट फेश्टनर के तरह इस्तेमाल किया जाता है लेकिन इसे चबाने से हमारे लिए काफे फायदा हो सकता है जब हम इसे चबा कर खाते हैं तब हमारी लार ग्रंथी पर असर पड़ता है इससे सलाइवा यानि के लार बनने में मदद मिलती है जो हमारी पाचन तंत्र के लिए बहुत ही जरूरी है अगर आपने भारी भोजन भी कर दिया है उसके बाद आप पान खालें इससे आपका भोजन आसानी से पच जाएगा ब्रोंकाइटिस पान के स पत्फों को दो कप पानी में उबालें जब पानी एक कप रह जाय तो उस पानी को दो पहर के समय पी लें शरीर के दुरगंध दूर हो जाएगी घाओ पान के पत्ते को पीश कर जले हुए जगह पर लगाएं कुस दिर बाद इस पेष्ट को धो दें और वहां शयर्द लग नकसीर, गर्मियों के दिनों में नाक से खुनाने पर पान के पत्ते को मसल कर सुंगे, इससे बहुत जल्दी आहराम मिलेगा मुँ के छाले, मुँ में छाले हो जाने पर पान को चबाएं और बाद में पानी से कुला कर लें, ऐसा दिन में दो बार करें, रहत मिलेगी, आप चाहें तो ज़्यादा कथा लगा करके भी मीठा पान खा सकते हैं कैंसर, पान चबाने से औरल कैंसर से भी बचा जा सकता है, बशर्ते की पान का इस्तेमाल जर्दा और तंबाकू के बिना किया जाए, पान के पत्ते में मौजूद एफसकॉर्बिक एसीड और अन्य एंटियोक्सिडेंट मुँ में बन रहे हानिकारक कैंसर फैलाने वाले त इस पानी से आँखों पर छीटे मारें, आँखों को काफी आराम मिलेगा, खुजली होने पर पान के 20 पत्तों को पानी में उबालें, अच्छी तरह से उबलने के बाद इस पानी से नहा लें, खुजली की समस्या खत्म हो जाएगी मोटापे के लिए वजन कम कर रहे लोगों के लिए पान के पत्ते चबाना बहुत ही फायदे मंद होता है, जिहां पान के सिवन से शरीर का मेटाबलिजम अश्चर ये जनक रूप से बढ़ता है, जिससे वजन कम करने में सहायता मिलती है, इसके सिवन से शरीर से अतिरिक्त तो वसा भी नश्ट होती है, मसूरों से खुनाना, दो कप पानी में चार पान के पत्ते को डाल कर उबाल लें, इस पानी से गरारे करें, मसूरों से खुनाना बंद हो जाएगा, पौरुश शक्ति के लिए, पान को शक्ति का सिंबल भी माना जाता है, इसलिए नए जोडे को पान खिलाने की परमपरा भी काफी पुरानी है, इसलिए इसे दिया जाता है, मा और शिशु, पान के कुछ पत्तों को लें, इन्हें दोने के बाद इन पर तेल लगा करके हलका सा गर्म कर लें, और गुनगुना होने पर इसे अंग के आसपास रखें, इससे सूजन चली ज अगर आपको मुहा से हो रहे हैं, तो पान के आठ पत्ते अच्छी तरह से पीछ लें, इसे दो गलास पानी में गाढ़ा होने तक उबालें, बाद में इसे फेस पैक की तरह इस्तिमाल करें, मुहा से दूर हो जाएंगे, बाल तोड होने पर, जिहां दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी जिसमें की पान के पत्ते के लाभों को आपने जाना, अगले एपिसोड में आप सभी से जुड़ते हैं, एक और बेहदी महतोपून जानकारी को ले करके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों